हेलो दोस्तो मैं हूँ अभिशेक और गैजिस्टी उसके इस नए वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूँ आज हम बात करेंगे एक नए फोन के बारे में जो की लाँच हो गया है फाइनली चाइना में हाला कि ये इंडिया में नहीं आया है लेकिन मुझे लगता है कि ये बहुत जल्द इंडिया में आ जाएगा जी हाँ मैं बात करना हूँ शाओमी के इस नए फोन के बारे में जिसका नाम है मी 6X तो मी 6X बेसिकली चाइना में लाँच हो चुका है ये फोन लाँच हुआ है वहाँ पे कुछ ऐसी स्पेसिफिकेशन के साथ जिसको देख के मैं कह सकता हूँ कि ये हो सकता है एक्च्वल रेड्मी नोट 5 प्रो का किलर क्योंकि इस फोन के अंदर हाडवेर रेड्मी नोट 5 प्रो से बहतर है और साथ ही साथ कैमरा भी यहाँ पे ऑसम दिये गए है सारी चीज़े बताते हैं आपको एक एक करके और बताते हैं कि कब ये फोन इंडिया में लौंच होने वाला है तकरीबन एक से डेड़ महिने के अंदर ये फोन इंडिया में आ जाएगा और ये फोन आएगा दूसरे नाम से इंडिया में यानि कि Mi A2 के नाम से ये phone आपको मिलेगा Stock Android Android 8.1 Oreo इसमें आपको मिल जाएगा चलिए बात करते हैं इस phone के बारे में बताते हैं कि क्या क्या चीज़े इस phone के अंदर हैं तो सबसे पहले तो बात करेंगे हम design तो design बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि Redmi Note 5 Pro का है लेकिन यहाँ पर ये बहतर है Mi A1 के अंदर आपको पूरा metal unibody design मिलता है यानि कि उपर की तरफ और नीचे की तरफ प्लास्टिक नहीं मिलता है पूरा metal का phone मिलता है ऐसा ही कुछ Mi 6X में भी है और ऐसे में Mi 6X में आपको पूरा metal जो है पीछे की तरफ मिल जाएगा और antenna band मिलेंगे top में और bottom में जिससे ये phone और बहतर हो जाएगा overall build quality में और बाकी चीज़े बताएं तो इस phone के अंदर आपको मिलेगी 4GB RAM और साथ इसाथ 6GB RAM, 64GB, 4GB का variant तीम वेरेंट यहाँ पे है और इसकी pricing start होगी इंडिया में समझ लीजे कि 15-16,000 के आसपास definitely इसकी pricing जादा होगी Redmi Note 5 Pro से तो सबसे अच्छी बात Mi A2 के होने वाली है इसमें Snapdragon 660 यानि की latest वाला processor मिलेगा powerful वाला processor मिलेगा साथ ही साथ इसमें cameras भी आपको बढ़िया मिलेंगे और ना सिर्फ rear camera front camera भी आपको अच्छा मिलने वाला है तो यहाँ पे Sony की जो latest sensor आपको देखने को मिलते हैं Redmi Note 5 Pro में कुछ वैसे ही sensor यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे तो अगर हम बात करें front camera की तो 20 megapixel का camera f1.75 aperture वाला यानि कि यह selfie बहुत बढ़िया आएगी और low light में भी आप अच्छी selfie capture कर पाएंगे rear camera में आपको dual camera मिल जाएंगे और overall form factor की बात करूँ तो form factor में भी phone light weight होने वाला है तो यह है तक्रीबन 180 gram जब कि Mi A2 आपको आएगा तक्रीबन 168 gram थिकनेस की बात करें तो 7.3 mm की थिकनेस होगी तो थिकनेस की मामले भी इससे हलका सा जो है फरक आ सकता है लेकिन बहुत जादा फरक यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा अगर हम बात करें rear camera तो rear camera Mi A2 में आपको मिलेंगे 12 प्लस 20 यारी कि 12 megapixel का camera जिसमें मिलेगा आपको IMX Sony का latest वाला sensor 486 वाला sensor बहुत ही बढ़िया sensor है photos बहुत अच्छी आने वाली है साथ ही साथ 20 megapixel का एक और camera मिलेगा और यह camera होगा आपका IMX 376 वाला sensor जो है IMX वाला वो आपको front में और rear में दौनों में मिल रहा है और इसके लावा एक और बहुतर sensor मिल रहा है 12 megapixel वाला वो है IMX 486 तो यहाँ पे बहुत ही बड़ी है cameras होने वाले हैं मुझे लगता है कि इस phone की pricing थोड़ी महंगी भी हो सकती है पहली बार हो सकता है कि Xiaomi price में थोड़ा ऊपर चला जाए साथी साथ इस phone के अंदर एक चीज़ जो छोटी सी कमी है वो है battery, battery यहाँ पर बड़ी नहीं मिलेगी आपको 3010 mh की battery मिलेगी आपको Mi A2 में जिसके अंदर आपको fast charging मिलेगी पहली बार पहली बार fast charging वाला phone जो है इंडिया में launch होगा Xiaomi की तरफ से तो overall देखा जाए तो यह phone बहुत कमाल देख रहा है और मैं बिल्कुल excited उन्हों कि यह इंडिया में जल्द से जल्द आए आप लोग बताएए कि किस price पर यह इंडिया में launch होना चाहिए और again कितना जल्दी यह इंडिया में launch होना चाहिए Xiaomi से definitely अभी launch नहीं करेगा क्योंकि Redmi Note 5 Pro उन्होंने बेचना है और जादा से जादा बेचना है Mi A2 की price थोड़ी सी जादा हो सकती है और वो जादा 18,000, 19,000 तक जा सकती है इससे उपर नहीं जाएगी हलाकि इसके 3-4 variant मिलेंगे तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही I hope कि वीडियो आप पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो से लगाए कुछ questions आपके है Mi A2 के बारे में तो आप पूछ सकते हैं वीडियो के comment section के दुरू बहुत बहुत शुक्री आपके फिलियो को देखने के लिए जैहिन वन्ने मात्रम